नमस्कार, मैं हूं स्टार जैन और IBC24 के YouTube चैनल Khabar Bebak में आपका स्वागत है। आज का विषय है जिस पर हम चर्चा करेंगे वो है doping. यदि हम भारत की बात करें तो तेज़ी से यहाँ पर स्पोर्ट्स के इवेंट्स बढ़ रहे हैं। स्पोर्ट्स के इवेंट्स बढ़ने के साथ साथ प्लेयर्स भी निकल के आ रहे हैं और रूरल बेल्ट से भी प्लेयर्स निकल के आ रहे हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी समस्या जो प्लेयर्स सामना कर रहे थे वो है doping का, क्योंकि बहुत सारी मेडिसिन्स या फिर ऐसे बहुत सारे मेडिसिन से जो प्लेयर्स ले लेते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं रहता कि ये बैन है या लेना है। और एक प्रकार से कहा जाए तो ये अवेयरनेस की कमी मानी जाती है। और यही वजह है कि भारत की बात करें पिछले एक साल में तो लगभग साढ़े चार हज़ार सैंपल जो है लिए गए थे डोप doping test के तौर पर, जिसमें से 125 करीब सवा सौ कह लिया जाए ये पॉजिटिव पाए गए हैं। हालांकि फिगर देखा जाए तो पिछले सालों से ये कम है और इसकी वजह ये है कि जो भारत में anti doping agency के लिए जो काम कर रही है, यानी NADA national anti doping agency जो काम कर रही है, वो लगातार अवेयरनेस का काम कर रही है। लोगों के बीच में जा जाके एक तरफ टेस्टिंग तो उनका प्रक्रिया है जो हर स्पोर्ट्स इवेंट के पहले टेस्ट करते हैं, लेकिन अवेयरनेस का प्रोग्राम भी बढ़ाई है। तो नाडा यानी नेशनल anti doping agency के दो अफसर हमारे साथ मौजूद हैं, डोप ऑफिसर है मनोज जी, उनसे बातचीत करते हैं। मनोज जी, सबसे पहले जानना चाहेंगे क्योंकि doping शब्द सब सुनते हैं, लेकिन होता क्या है doping, ये बताएंगे थोड़ा सी।
doping शब्द होता है, इसको बोलते हैं कोई भी प्लेयर हो अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, जो गेम के दौरान अपनी परफॉर्मेंस को, जो ओरिजिनल जो उसका जो परफॉर्मेंस है उसको इन्हांस करने, बढ़ाने के लिए जो प्रोहिबिटेड मेडिसिन्स है, किसी फॉर्म हो सकता है, पाउडर फॉर्म हो सकता है, इंजेक्शन फॉर्म हो सकता है, लिक्विड फॉर्म हो सकता है, उसको ले करके और उसको फिर गेम खेलता है, उसको doping कहते हैं। ये doping एक या एक से अधिक जो रूल वायलेशन करता है तो भी doping में आता है। ग्यारह ऐसे रूप जो रूल वायलेशंस हैं हमारे, अगर उसको रूल को भी अगर फॉलो नहीं करता है, जो world anti doping agency के जो रूल्स हैं उसको अगर फॉलो नहीं करता है तभी वो doping में आते हैं। वो
तो ये कैसे पहचाना जाए, डोप टेस्ट होता क्या है बेसिकली?
सर, doping test है जो भी जो किसी प्लेयर के पार्टिकुलर नाम से किसी का doping test नहीं होता है। ये समझ लो कि आप एक कोई चैम्पियनशिप या कोई भी वो देख लीजिए गेम, उसमें एक मिशन ऑर्डर बनता है। हमारे जो दिल्ली हेडक्वार्टर है नेशनल anti doping का, वहाँ एक जो ब्रांच है, टेस्टिंग ब्रांच है, वो एक गेम के लिए जो गेम हो रहा है उस गेम में समझ लो कि आप एक एथलेटिक गेम कर रहे हो, उसमें 400 मीटर रन है और उसमें ब्राउन सिल्वर गोल्ड ऐसे जाएगा, और तीनों का सैंपल लेना है तो उसका एक मिशन ऑर्डर बनता है, उसमें कौन डोपिंग कंट्रोल होता है, कब उसको लेना है, एक पूरा एक प्रोग्राम बनता है। और वो वहाँ पर फिर आता है जो डोप कंट्रोल जो आस पास जो आसपास होते हैं, हमारे डेढ़ सौ ऐसे डोपिंग कंट्रोल अफसर हैं India के अंदर में, जहाँ जहाँ जो इवेंट्स होते हैं वहाँ आसपास में रखे हुए हैं।
चलिए, ये डोप क्या होता है वो हमने जाना, क्योंकि आपकी जैसे मैंने कहा कि पिछले एक साल की बात करें तो लगभग साढ़े चार हज़ार सैंपल्स पूरे देश भर में लिए गए थे अलग अलग इवेंट्स में, उसमें से करीब करीब सवा सौ केसेस पॉजिटिव पाए गए हैं।
और आपको बता दूं कि ये सवा सौ जो हैं, पहले यदि पिछले और सालों में जाए तो संख्या ज़्यादा थी, लेकिन तेज़ी से संख्या घट रही है। और इसके पीछे वजह है कि नाडा यानी जो नेशनल anti doping agency है उसने देश भर में अवेयरनेस प्रोग्राम चलाने का अभियान शुरू किया है। एक और अफसर हमारे साथ मौजूद हैं, विकास जी, जो नाडा से ही हैं। विकास जी, ये आप जगह जगह अवेयरनेस प्रोग्राम चला रहे हैं, तो ये इसका मकसद क्या है पीछे थोड़ा बताएंगे?
मतलब मकसद ये है, आजकल खिलाड़ियों को कुछ पता नहीं होता है क्या खाना है, क्या पीना है, क्या कैसी चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं। तो हम उसको खिलाड़ियों के बीच में जा रहे हैं, हर स्टेट में हम जैसे घूम रहे हैं। अभी पीछे गुजरात में गए थे, उससे पहले भोपाल में गए, अभी कल कलकत्ता में थे, आज हम छत्तीसगढ़ में आए। तो हम उन प्लेयरों को बीच में जा जाकर समझा रहे हैं, बोला बता रहे हैं तो कोई ऐसी ऐसी मेडिसिन ना लें, किसी के बहकावे में ना आए, किसी के अन्यथा मेडिसिन ना यूज करें और अपना नेचुरल खेल खेलें और अपना सेफ रहें, स्वच्छ रहें और खेल निष्पक्ष खे, खे, खेल खेलें।
जी अच्छा, आपसे जानना चाहूँगा एक चीज़ और मनोज जी, कि ये जैसे कोई पॉजिटिव पाता है तो उसके ऊपर क्या एक्शन लिया जाता है, फिर मिनिमम एक्शन और मैक्सिमम एक्शन क्या हो सकता है?
सर देखिए, अगर जैसे हमने किसी पोजीशन जो मैं बताया था इससे पहले, जैसे आप गोल्ड या सिल्वर या ब्रॉन्ज का जिसके मिशन ऑर्डर में जो भी होगा उसका हमने टेस्ट लिया, उसको बाद में उसको 24 घंटे के अंदर में माइनस चार डिग्री टेम्परेचर के वो मेंटेन करते हुए जो भी कोरियर कंपनी होती है वो उसको एन डी टी एल में नेशनल डोप टेस्ट लेबोरेटरी में भेजते हैं उसको। वहाँ उसको फाइंडिंग होती है, वो कम से कम 15 से 20 दिन उसमें उसको टेस्टिंग में उसको प्रक्रिया में लग जाता है, 10 से 15 से 20 दिन में।
नहीं।
उसके बाद रिजल्ट आती है और जैसे रिजल्ट आता है तो अगर पॉजिटिव होगा तो चार साल, फर्स्ट चार साल का बैन है। सेम अगर रिपीट करता है प्लेयर, अगर चार साल बैन कैटेगरी झेलने के बाद में दोबारा खेलता है, दोबारा फिर वो doping को रूल या doping में पॉजिटिव होता है, रूल वायलेशन करता है, तो उसके पास आठ साल, और नहीं तो उसकी जो कैसे उसने क्या किया फिर उसको आजीवन उस गेम से प्रतिबंधित हो जाता है।
अच्छा, एक चीज़ आप लोगों ने शायद नाडा ने एक ऐप भी डेवलप किया है जो यूज़र फ्रेंडली है और जिससे रूरल बेल्ट के खिलाड़ी हों चाहे कोई भी पेरेंट्स हों उनके, वो भी जान सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पे है कि लोगों को पता नहीं कि कौन सी मेडिसिन लेनी है, कौन से ड्रग्स लेना है, कौन से ड्रग्स नहीं लेना है। तो वो ऐप क्या है, किस बेस पे काम करता है वो?
देखिए सर, ये जो आप जो ministry of youth and sports जो मंत्रालय है और हमारे जो खेल मंत्री हैं माननीय श्री अनुराग सिंह ठाकुर जी के द्वारा पिछले महीना एक ऐप जो नो योर मेडिसिन करके एक ऐप डाउनलोड हुआ है प्लेयरों के लिए। उस पर जो रूरल जहाँ के जो प्लेयर जैसे गांव और देहात के हैं, तो शहर के तो फिर भी थोड़ा सा जागरूक हैं, जो उनको पता नहीं होता है। जब भी समझ ले प्लेयर कोई बीमार हो गया, अचानक कोई बुखार हो गया या कुछ ऐसे हो गया, तो उसको किसी मेडिकल स्टोर जाके कोई दवाई ले लेता है और पता चला टेस्टिंग में फिर वो पॉजिटिव होता है। तो उसके लिए एक नो योर मेडिसिन ऐप है, सब कोई जा कर के गूगल प्ले स्टोर में जा कर के know your K Y M type करेंगे तो उसको आएगा एक नो योर मेडिसिन और नाडा का लोगो उसके ऊपर में आ जाएगा, जो उस पर लिखा हुआ नेशनल anti doping agency. उसको आपने डाउनलोड करना है, उसमें तीन स्टेप है, उस पर जा कर के आप अपना डिसिप्लिन टाइप करना है, आप कौन सा गेम खेलते हो और कौन सा दवा आपने खाना है। अगर उस जो गेम खेलते हो उसके लिए अगर वो दवा खा रहे हो, अगर आपको लिए अगर सही है तो ग्रीन टिक करके अलाउड आ जाएगा, और नहीं है अगर वो doping में आता है तो रेड क्रॉस में नॉट अलाउड करके आ जाएगा। तो इससे प्लेयरों को काफ़ी हेल्प मिल रहा है और हम जगह जगह सब पूरे प्लेयरों को ये बता रहे हैं ताकि उनके लिए ही ऐप बना हुआ है।
चलिए, ये anti doping agency जो India में काम कर रही है नाडा, उनके दो अफसर से हम बात कर रहे थे और जिनसे हमने समझा कि doping क्या है, और क्योंकि तेज़ी से इसके मामले बढ़ रहे थे और उसके बाद अवेयरनेस प्रोग्राम शुरू किया गया और उसके अब रिजल्ट्स दिखने लगे हैं। तो यदि आप कुल मिलाकर यदि आप स्पोर्ट्स प्लेयर हैं और यदि आप रीजनल या नेशनल या स्टेट लेवल पे चैंपियनशिप पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको जैसा मनोज जी ने बताया कि app know your medicine app वो डाउनलोड करके उसके थ्रू जाना चाहिए, तो कि आपको मालूम पड़ जाए कि कौन से ड्रग्स अलाउड है, कौन से ड्रग्स नॉट अलाउड हैं और उनका सेवन से आप बचें, क्योंकि यदि एक बार आप डोप पॉजिटिव पाए जाते हैं तो आपके करियर पे बैन लग सकता है, चार साल तक का बैन हो सकता है और वो अधिकतम सज़ा इसमें आजीवन प्रतिबंध की है। तो यदि आप खेल में रुचि रखते हो और करियर आगे बढ़ाना चाहते हो और इसमें आगे तक जाना चाहते हैं और डोप से बचना चाहते हैं, मतलब पॉजिटिव होने से, तो बेसिकली आपको इन जो मेडिसिन है, जो ड्रग्स है जो अलाउ नहीं है, उनका सेवन नहीं करना चाहिए। अदरवाइज anti doping agency जो है वो लगातार काम कर रही है ताकि फेयर स्पोर्ट्स देश में हो सके। यहाँ IBC24 के YouTube चैनल Khabar Bebak के लिए फिलहाल इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Khabar Bebak.